हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। मैं हूं आपका एजुकेटर योगेश गोस्वामी और स्वागत करता हूं आपका SCHOOL OF ENTRANCE में। बहुत सारे बच्चे SCHOOL OF OPEN LEARNING से अपनी बैचलर डिग्रीज कंप्लीट करते हैं। एक बेटर ऑप्शन उनके लिए होता है जिन बच्चों को रेगुलर कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल पाता है या कोई रेगुलर कॉलेज में नहीं जाना चाहता है, तो उनके लिए एक कॉरेस्पॉन्डेंस के रूप में school of open learning best option माना जाता है। तो इस बार SCHOOL OF OPEN LEARNING ने क्या करा है, कुछ नए कोर्स ऐड किए हैं। पहले ये कोर्स नहीं हुआ करते थे, इनके थ्रू ये नहीं कराते ये कोर्स, लेकिन बहुत सारे कोर्सेज जिन्होंने इस बार नए कोर्स ऐड किए हैं। तो आज मैं उन कोर्सों की आपसे बात करूंगा कि वो कौन-कौन से कोर्स हैं और उन कोर्स के लिए कौन-कौन सी ELIGIBILITY है जो आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि जब भी आप उनमें एडमिशन ले सकते हो। पहले जितने भी कोर्स उसके लिए कोई स्पेसिफिक ELIGIBILITY नहीं चाहिए थी, आप पास आउट हो ट्वेल्थ से आप एडमिशन ले सकते थे, लेकिन अब जो नए कोर्स ऐड किए हैं उनके अंदर बहुत सारी ELIGIBILITY उन्होंने क्राइटेरिया इस पर डाल दिया है। तो एक एक करके हम बात करेंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहना, क्योंकि वीडियो के एंड तक आपको वो सारे कोर्सेज पता चलेंगे जो नए ऐड है और हो सकता है आपके काम के वो कोर्स हो, आप सोच रहे हो उनमें एडमिशन लेने की, तो एंड तक बिल्कुल जरूर देखना है। चलिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपसे, सबसे पहला जो न्यू कोर्स है वो है हमारे पास बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि BBA। पहले नहीं हुआ करता था, अब BBA है। और अगर आप सोच रहे हो BBA करने की SCHOOL OF OPEN LEARNING से, तो आपके पास ट्वेल्थ क्लास के अंदर 65% मार्क्स होने चाहिए। मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, 65% मार्क्स आपके ओवरऑल होने चाहिए ट्वेल्थ के अंदर, और मैथमेटिक्स के अंदर स्पेशली 60% मार्क्स होने चाहिए। तो मैथ के अंदर 60% मार्क्स होने चाहिए। और अगर आप ओबीसी या ईडब्ल्यूएस से हो तो थोड़ा सा यहाँ पर छूट दी गई है, 58.5% मार्क्स आपके ओवरऑल होने चाहिए और 54% मार्क्स आपके मैथमेटिक्स के अंदर होने चाहिए। और अगर आप S C S T category तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं, सिर्फ आप ट्वेल्थ में पास हो मैथ्स से, आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट कोर्स है हमारे पास BMS, यानी कि बिजनेस ऑफ मैनेजमेंट स्टडी। पहले नहीं था, अब कोर्स ऐड किया है, तो बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी बच्चों को मिली है। जनरल कैटेगरी के लिए ओवरऑल जो ट्वेल्थ के अंदर है 60% मार्क्स होने चाहिए और मैथ के साथ 60% मार्क्स होने चाहिए। मैथ के अंदर 60% मार्क्स होने चाहिए, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ। ओबीसी को थोड़ी सी छूट दी है, 54 एंड 54 का रेशियो है, ओवरऑल 54% मार्क्स और मैथ के अंदर भी 54% मार्क्स होने चाहिए। चलिए नेक्स्ट कोर्स की बात करता हूं, तो मैं यहाँ एस सी एस टी की बात नहीं करूंगा क्योंकि एस सी एस टी के लिए बहुत छूट है, आपके पास सिर्फ पास आउट हो तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हो। चलिए जी, दूसरे कोर्सेज की बात करते हैं, तो इस बार उन्होंने बी कॉम ऑनर्स को भी ऐड किया है, तो अगर आप बी कॉम ऑनर्स करने की सोच रहे हो तो इस बार आपके पास भी एक गुड अपॉर्चुनिटी है। तो बी कॉम ऑनर्स वाले बच्चों को ट्वेल्थ के अंदर 55% मार्क्स होने चाहिए, तो ट्वेल्थ के अंदर अगर 55% मार्क्स और मैथमेटिक्स होनी चाहिए कंपलसरी। तो मैथमेटिक्स स्पेशल कोई परसेंटेज नहीं मांगे, बस मैथमेटिक्स होनी चाहिए और ओवरऑल 55% मार्क्स है तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। ओबीएस एंड ईडब्ल्यूएस के लिए 49.5% यहाँ पर क्राइटेरिया रखा है ओवरऑल के लिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, INGLISH ऑनर्स की बात करते हैं। चलिए, तो INGLISH ऑनर्स के लिए इस बार उन्होंने जनरल कैटेगरी के लिए जो है 55% मार्क्स मांगे हैं ओवरऑल, और INGLISH के अंदर भी आपके पास fifty five sorry, sixty five percent, sorry, sixty five percent marks मांगे ओवरऑल, और INGLISH के साथ भी 65% आपके मार्क्स होने चाहिए। और यहाँ कुछ INGLISH का भी करा हुआ है, अगर आपके पास कोर INGLISH थी तो 75% मार्क्स होने चाहिए, और अगर पास इलेक्टिव और फाउंडेशन INGLISH थी तो आपके पास 65% मार्क्स होने चाहिए। तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखना।
सेम ओबीएस के लिए बात करते हैं, अगर ओबीसी के लिए तो 58.5 परसेंट मार्क्स ओवरऑल होने चाहिए, और अगर आपके पास कोर मैथमेटिक्स थी तो 67.5 परसेंट, और अगर आपके पास इलेक्टिव इंग्लिश थी तो 58.5 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। आई होप आपको ये भी समझ में आ चुका होगा। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद आता है हमारा BA honours with pol science. तो पोल साइंस अगर आप बीए ऑनर्स करने के लिए सोच रहे हो तो आपके पास जो है ट्वेल्थ के अंदर ओवरऑल 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल कैटेगरी से, और अगर आप ओबीसी से हो तो 45 परसेंट मार्क्स में काम चल जाएगा, ठीक है। सेम वही बीए प्रोग्राम के अगर आप सोच रहे हो तो ये नई ऐड नहीं है, बीए प्रोग्राम पुराने भी था, पुराने ही है, बस थोड़े से इन्होंने इस बार यहाँ स्पेसिफिक ELIGIBILITY, तो इसके लिए कोई ELIGIBILITY नहीं चाहिए, बस आप क्वालिफाई हो, आप पास हो तो आप कर सकते हो। बी कॉम प्रोग्राम के लिए कोई ELIGIBILITY नहीं है। बीए ऑनर्स अगर आप इकोनॉमिक्स सोच रहे हो तो हाँ बिल्कुल जरूरी है, 60 परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए ट्वेल्थ क्लास के अंदर, तो वो यहाँ पर कुछ क्राइटेरिया उन्होंने डाला है, ठीक है जी। चलिए आगे देखते हैं। तो ये कुछ आठ कोर्सेज थे जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से कोर्स हैं जो अच्छे कोर्स माने जाते हैं SCHOOL OF OPEN LEARNING से, और क्या-क्या उनके अंदर ELIGIBILITY होनी चाहिए। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। एज क्राइटेरिया कुछ नहीं है, किसी भी एज का बच्चा हो तो आप इजीली यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो। तो ये इनका एक नया नोटिस था जो आपको मैंने समझाने की कोशिश की है किस कोर्स के लिए कितनी परसेंटेज होनी चाहिए ट्वेल्थ की। तो आई होप आपको क्लियर हो चुके हो और आप उनके लिए अप्लाई कर सकते हो। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कर देना। कोई भी माइंड में डाउट हो, काउंसलिंग हो, चाहते हो आपकी किस तरीके से इसमें एडमिशन लिया जाएगा, किस तरीके से होता है, तो नीचे मैंने आपको नंबर शो कर दिए हैं हमारी ब्रांचेस का, आप वहाँ पर कॉल कर सकते हो, नहीं तो हमारी नियरेस्ट ब्रांच में जाके आप विजिट भी कर सकते हो, हमारे काउंसलर से मिल सकते हो, वो आपको पूरी गाइडेंस दे देंगे किस तरीके से इनमें एडमिशन लिया जाता है। तो अगर आप चाहते हो कि नेक्स्ट वीडियो जो आए वो आपको तुरंत मिले और ऐसी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ये चैनल आपके बहुत काम आने वाला है और अब नए नए टॉपिक पे आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नए कंटेंट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।